शेखराय दिव्यंबराय च दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय नमः सर्वहितार्थाय जगदाधार हेतवे साष्टाङ्गः प्रणामो हि प्रयत्नेन मया कृतः।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BeforePrint, मैं हूं आकांक्षा। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भाजपा को प्रचंड जीत मिलने के बाद अब आज शुक्रवार को योगी आदित्यनाथ दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण का भव्य आयोजन लखनऊ के इकाना स्टेडियम में किया जा रहा है। शपथ ग्रहण समारोह को लेकर कानपुर में भी काफी तैयारियां की गई हैं। मठ मंदिर समेत चौराहों पर सजावट की गई है। साथ ही शहर में लगी महापुरुषों की प्रतिमाओं को भी बिजली की झालरों से सजाया गया है। वहीं चौराहों पर शपथ ग्रहण समारोह की होर्डिंग भी लगाई गई है। कई जगहों पर समारोह का लाइव प्रसारण दिखाने के लिए स्क्रीन्स भी लगाई गई हैं। शाम 4 बजे होने वाले शपथ ग्रहण से पहले कानपुर के मंदिरों में पूजा अर्चना शुरू कर दी गई है। वहीं कानपुर नगर निगम ने मंदिरों के बाहर रंगोली सजाई है। कानपुर के 100 चौराहों को भगवा रंग से सजाया गया है। इसके अलावा शहर के प्रमुख चौराहों विजयनगर, शास्त्री नगर, घंटाघर, काकादेव, कल्याणपुर, गुमटी गुरुद्वारा, फजलगंज, शास्त्री चौक, लाल बंगला, सीटीआई चौराहा समेत अन्य चौराहों को भगवा रंग में सजाया गया है। मरियमपुर चौराहे पर लगी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा को भी सजाया गया है। साथ ही कारगिल पार्क को भी भव्य रूप से सजाया गया है।
ध्यान करिए। ओम नमो ओम नमो नमः।
आप लोगों ने पूजा अर्चना क्यों की है?
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और हम सब लोग भगवान को मानने वाले लोग हैं, सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं और पूजन अर्चन हम लोग रोज करते हैं। लेकिन आज विशिष्ट पूजन अर्चन इसलिए कि आज <coughs> जहाँ एक ओर पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज शपथ लेंगे 4 बजे, तो निश्चित तौर पर प्रदेश की समृद्धि हो, प्रदेश का विकास हो, प्रदेश गौरवशाली इतिहास को बना सके, प्रदेश में अराजकता जिस तरीके से बंद की योगी जी महाराज ने, ये क्रम लगातार चलता रहे, जनमानस की सेवा होती रहे, जन कल्याणकारी कार्य होते रहे और जितने भी निर्विघ्न हैं, जो ये राक्षसी शक्तियां हैं विपक्ष के रूप में, जो अनाप शनाप प्रलाप करती हैं, और आपने देखा होगा चुनाव में भी उन्होंने किस तरीके का प्रलाप किया और किस तरीके जनता को अपमानित करने का काम किया, ऐसे सभी विघ्न बाधाओं से पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज दूर रहे, इसी मंगल कामना के साथ आज यहाँ पर पूजन अर्चन का कार्यक्रम किया गया है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।